ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। हरे कृष्णा। सभी भक्तों को सादर प्रणाम। srimadbhagavatamahapurana सत्रों की श्रृंखला में आज सत्र पाँच सौ अट्ठानवे फाइव नाइन एट में सभी भक्तों का स्वागत है। हम सभी यहाँ पर srimadbhagavatamahapurana को अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ के संस्थापक आचार्य कृष्ण कृपामूर्ति श्री श्रीमद अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी SrilaPrabhupada की पुस्तक के माध्यम से भक्तों के संग श्रवण और पठन करने का प्रयास कर रहे हैं। जैसा कि सत्रों का प्रारूप है, वर्तमान विषय वस्तु का संक्षिप्त अवलोकन, तत्पश्चात मंगलाचरण और उसके बाद एक एक श्लोक का वाचन, अनुवाद, तात्पर्य सहित श्रवण करते हुए हम सभी इस सत्र में आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। वर्तमान विषय वस्तु की संक्षिप्त पुनरावृत्ति के इस क्रम में यदि हमें स्मरण हो तो पिछले सत्र में हम सभी ने स्कंध 11 अध्याय 7 आरंभ किया है। अध्याय 7 जहां पर भगवान श्री कृष्ण इस धराधाम से तिरोधान करने के उपक्रम में उद्धव द्वारा ये प्रार्थना किए जाने पर कि उन्हें भी संग में ले जाएं, स्पष्ट रूप से कुछ अधिक समय तक कलयुग के वासियों को कुछ आवश्यक गूढ़ मार्ग निर्देशक नीति तत्व बतलाने के लिए रुकने का अनुरोध करते हैं। तो उद्धव के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण ने स्पष्ट किया है कि प्राणियों को अपने भौतिक भावना से भक्ति भावना की ओर अग्रसरित होने के लिए क्या करना आवश्यक है। हमें स्मरण रहना चाहिए कि भगवान श्री कृष्ण और चैतन्य महाप्रभु साथ साथ आते हैं और ब्रह्मा जी के एक दिन में एक बार आते हैं। तो आप में से प्रभु जी का प्रश्न था, उसका उत्तर है यहाँ पर, हर द्वापर में, हर दिव्य युग में, 1000 दिव्य युग है ब्रह्मा जी के एक दिन में, हर दिव्य युग में भगवान श्री कृष्ण नहीं आते हैं। ब्रह्मा के एक दिन में 1000 दिव्य युगों में एक, तो ये वैवस्वत मनवंतर का 28वां दिव्य युग चल रहा है जिसके द्वापर में भगवान श्री कृष्ण आते हैं और उस द्वापर के बाद का जो कलयुग है उसमें चैतन्य महाप्रभु आते हैं। तो ये अत्यधिक, और इसलिए ये कलयुग 10,000 वर्ष पूर्व, जो प्रथम 10,000 वर्ष पूर्व होते हैं इस कलयुग के, इसमें फिर भी धर्म, अर्चा विग्रह, नाम संकीर्तन अपनी उन्नत अवस्था में उपस्थित रहता है। अन्यथा कलयुग सामान्यतया जो विशद वर्णन किया गया, कलयुग के आते ही पापाचार, अनाचार और व्यभिचार की भयंकर तबाही सामान्य जनमानस के लिए रहने की अत्यंत अशुभ परिस्थिति कही गई है कलयुग के लिए। लेकिन वो कलयुग जिसमें चैतन्य महाप्रभु उपस्थित होते हैं। और चैतन्य महाप्रभु कब उपस्थित होते हैं? उस द्वापर में जिसमें भगवान श्री कृष्ण आते हैं। तो श्री कृष्ण और चैतन्य महाप्रभु एक साथ आते हैं। दिव्य योगों का जो सामान्यतया क्रम है उसमें सतयुग, द्वापर, त्रेता, कलयुग है। केवल ये जो वैवस्वत मनवंतर का अट्ठाईसवां दिव्य युग चल रहा है, इसमें त्रेता के पश्चात द्वापर और उस द्वापर और कलयुग में हमारे पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण और उनके भक्त स्वरूप विस्तार चैतन्य महाप्रभु उपस्थित हुए हैं। तो इसलिए पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण ने यहाँ पर उद्धव के माध्यम से सामान्य जनमानस को शिक्षित करने के लिए, दीक्षित करने के लिए कुछ सूत्र उन्हें विवेचित किए हैं, जिसका भाग दो अध्याय सात श्लोक संख्या छब्बीस सत्ताईस से हम सभी आज मंगलाचरण के पश्चात श्रवण करने का प्रयास करेंगे। तो आरंभ करते हैं मंगलाचरण से। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयम् उदीरयेत्। शृण्वतां स्वकथा कृष्ण पुण्यश्रवणकीर्तन यद्यन्तस्थो य भद्राणि विधुनोति सुयत्स्यताम्। नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवं। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। पुनः सभी भक्तों का स्वागत है सत्र पाँच सौ अट्ठानवे में, जहां हम सभी आरंभ करने जा रहे हैं स्कंद 11 अध्याय 7 श्लोक संख्या 24-25 तक हमने श्रवण किया है, वहीं से संदर्भ लेते हुए आगे बढ़ेंगे। तो यदि हमें स्मरण है तो राजा यदु तथा एक अवधूत से संबंधित ऐतिहासिक वार्ता प्रस्तुत करते हैं पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण उद्धव के समक्ष। तो उद्धव को ये कथा इसलिए बतलाए, बतलाएंगे भगवान, आचार्य लिखते हैं कि तर्कयुक्त बुद्धि का उपयोग भक्ति योग में वैदिक ज्ञान प्राप्त करने के लिए कैसे किया जा सकता है, कैसे एक बुद्धिमान व्यक्ति अंततः भगवान के चरण कमलों तक अपने आप को ले जा सकता है। जहां हमने श्रवण किया था वहां पर यदु एक अवधूत को देखकर जो तरुण और विद्वान से प्रतीत हो रहे थे, निर्भय विचरण कर रहे थे। आध्यात्मिक विज्ञान में अत्यंत पारंगत राजा ने इस अवसर का लाभ उठाया था और उनसे प्रश्न किया था। तो यदु ने कहा था, श्री यदु उवाच कुतो बुद्धियं ब्रह्मन् अकर्तु सुविशारदा यामासाद्य भवान् लोकं विद्वान चरति बालवत्। श्री यदु ने कहा, हे ब्राह्मण, मैं देख रहा हूँ आप किसी व्यवहारिक धार्मिक कृत्य में नहीं लगे हुए हैं, तो भी आपने इस जगत में सारी वस्तुओं तथा सारे लोगों की सही सही जानकारी प्राप्त कर रखी है। हे महानुभाव, मुझे बताएं कि आपने यह असाधारण बुद्धि कैसे प्राप्त की और आप सारे जगत में बच्चे की तरह मुक्त रूप से विचरण क्यों कर रहे हैं। तो जिस प्रकार एक हीरे की परख जौहरी ही कर सकता है, अन्य के लिए ये उत्सुकता का विषय हो सकता है, कोई चमकीला पत्थर हो सकता है, जिज्ञासा का विषय हो सकता है कि ये कौन सा चमकीला पत्थर है, पर पहचान करने की बुद्धिमान को बुद्धिमान पहचान सकता है। ये कहना कि मूर्ख को भी केवल मूर्ख ही पहचान सकता है, ये उतना उचित तर्क संगत वक्तव्य नहीं है। पर एक बुद्धिमान को पहचानने के लिए, एक भक्त को पहचानने के लिए, एक असाधारण बुद्धि प्राप्त व्यक्ति को पहचानने के लिए सामने से उपस्थित व्यक्ति में भी उतनी योग्यता होनी चाहिए। तो राजा यदु ने इन अवधूत को पहचान लिया जो तरुण से प्रतीत हो रहे थे, अबोध बालक की तरह विचरण कर रहे थे, निर्भयता से युक्त असाधारण बुद्धि वाले थे। कहते हैं, प्रायो धर्मार्थ कामेषु विवित्सायां च मानवा हेतुनैव समीहन्त आयुषो यशश्रिय। सामान्यतया मनुष्य धर्म, अर्थ, काम तथा आत्मा विषय ज्ञान का अनुशीलन करने के लिए कठिन परिश्रम करते हैं। उनका सामान्य मंतव्य अपनी आयु को बढ़ाना, यश अर्जित करना तथा भौतिक ऐश्वर्य का भोग करना रहता है। तो जो पुरुषार्थ वैदिक शास्त्रों में वर्णित है धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष के लिए, उसमें कहा जा रहा है कि आत्मा विषयक ज्ञान का अनुशीलन करने के लिए सामान्यतया जीव को अत्यधिक प्रयास करना पड़ता है और ऐसा करने के पीछे पीछे जीव का जो औचित्य है वो अनेकों बार केवल और केवल इस भौतिक धरातल पर ही स्थिर हो जाता है। कहीं यश बढ़ाने के लिए, कहीं आयु बढ़ाने के लिए, कहीं भौतिक सम, समाज में प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए। तो महाराज यदु स्पष्ट कर रहे हैं कि वास्तव में ये युवा ब्राह्मण अवधूत वैसा व्यक्ति नहीं दिख रहा है, यह तो विशिष्ट आध्यात्मिक पद को प्राप्त कोई विशेषज्ञ लगता है। तो आध्यात्मिक जगत के भी वैज्ञानिक होते हैं। शब्द यहाँ पर प्रयोग हुआ है, त्वं तु कल्प कवि दक्ष सुभगो अमृत भाषण न कर्ता नेह से किंचित जड़ोन्मत्त पिशाचवत। तथापि समर्थ विद्वान, दक्ष, सुंदर तथा सुस्पष्ट वक्ता होते हुए भी आप न तो कोई काम करने में लगे हुए हैं, न ही आप किसी वस्तु की इच्छा रखते हैं। प्रत्युत जड़वत तथा उन्मत्त प्रतीत होते हैं, मानो कोई पिशाच हो। इतने उन्मुक्त हैं, इतने भय से रहित हैं, इतने अपने आप को किसी भी स्वराट रूप में रखते हुए, किसी भी बंधन से मुक्त रखे हुए ये अवधूत हैं कि महाराज यदु किंचित जिज्ञासु हैं, उत्सुक हैं ये समझने के लिए कि आपने ऐसा क्या प्राप्त कर लिया है। कहते हैं, जनेषु दह्यमानेषु कामलोभदवाग्निना न तप्यसे अग्निना मुक्तो गंगाभ्यस्थ इव द्विप। यद्यपि भौतिक जगत में सारे लोग काम तथा लोभ की दावाग्नि में जल रहे हैं, किंतु आप स्वतंत्र रह रहे हैं और उस अग्नि से जलते नहीं। आप उस हाथी के समान है जो दावाग्नि से बचने के लिए गंगा नदी के जल के भीतर खड़े होकर आश्रय लिए हुए हैं। तो अभी हमने एक सत्र के आरंभ में कलयुग की विभत्स स्थिति का श्रवण किया, तथापि भगवान कहते हैं कि वो कलयुग में भी अवतरित होंगे अपने भक्तों का उद्धार करने के लिए। इसका अर्थ है कि कलयुग की विभीषिका में भी जब प्रदग्ध अग्नि में सभी प्रकार के कुत्सित कर्म सर्वत्र व्याप्त होंगे, उसमें भी कुछ भक्त बचे रहेंगे। वो भक्त जिनके लिए भगवान अपने आप को प्रस्तुत करते हैं। तो भगवान लीला तो कहीं से भी रहकर कर सकते हैं, पर इस धराधाम पर उपस्थित होकर लीला करते हैं ताकि भक्तों को, उनके विश्वास को और दृढ़तापूर्वक अन्यों के लिए मार्गदर्शन के रूप में प्रस्तुत किया जा सके। सामान्यतः इस जगत के सारे लोग काम की अग्नि में और कामनाओं की अग्नि में, इच्छाओं की अग्नि में, लोभ की दावाग्नि में उसको प्राप्त करने की अभीप्सा से प्रयास कर रहे हैं, पर ऐसा लगता है कि आप तो बिल्कुल स्वतंत्र हैं, आप में ऐसी कोई अग्नि नहीं दिख रही है। दावाग्नि से बचने के लिए गंगा नदी के जल के भीतर खड़े हुए आश्रित हाथी के समान आपकी स्थिति है। हाथी की यहाँ पर तुलना करते हुए आचार्य ये बताते हैं कि सभी मनुष्य अपने आप में आत्म तत्व की शक्ति से प्रबुद्ध हैं, तथापि इस विषय वासना में अपने आप को भ्रमित करके विस्मृत कर कर रखे हुए हैं। और गंगा नदी के जल के भीतर आश्रय लेकर खड़े होने का अर्थ है कि सभी प्रकार की भावनाओं के इस द्वंद्व में जिसने कृष्ण भावनामृत का आश्रय ले रखा है। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर कहते हैं, ऐसा व्यक्ति जो इन कामनाओं के महासमुद्र में या इन कामनाओं की दावाग्नि में अपने आप को जलने से शांत रख पा रहा है, वो शाश्वत चेतना युक्त भक्त राजा यदु कहते हैं, लक्षण के रूप में मुझे आपके भीतर विद्यमान दिख रहा है। आगे श्लोक संख्या तीस में, त्वं हि न पृच्छतां ब्रह्मन् आत्मनि आनंद कारणं ब्रूहि स्पर्श विहीनस्य भवतः केवलात्मन। हे ब्राह्मण, हम देखते हैं कि आप भौतिक भोग से किस प्रकार के स्पर्श से रहित हैं और बिना किसी संगी या पारिवारिक सदस्य के अकेले ही भ्रमण कर रहे हैं। क्योंकि हम निष्ठापूर्वक आपसे ये पूछ रहे हैं, इसलिए कृपा करके हम हमें अपने भीतर अनुभव किए जा रहे महान आनंद का कारण बतलाएं। तो जो हमारे पास है वही हम किसी को दे सकते हैं, जो हमारे पास नहीं है वो हम अन्य किसी को भी नहीं दे सकते। इसलिए आत्मिक आध्यात्मिक दृष्टि विकसित करने की आचार्यों द्वारा पुष्टि की गई है एक साधक के लिए। जब हमारे पास जीवन में भक्ति है तभी हम अन्यों को भक्ति का दान दे सकते हैं। केवल व्यर्थ के प्रलाप से जीवन में भक्ति नहीं आती। भौतिक भावनाओं को एक किनारे रखना, उनको एक निश्चित आवश्यकता के अनुरूप पूरा करने के अतिरिक्त यदि हम किसी भी और प्रकार के संग में उनको रखेंगे तो हम कभी भक्ति भावना की ओर अपने आप को अग्रसरित नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर राजा यदु को अनुभव हो रहा है कि ये अवधूत किसी कपट पूर्ण आचरण की प्रस्तुति के लिए ऐसा विरक्त नहीं दिख रहा है, अपितु ये स्वाभाविक रूप से अपने हृदय में आलोड़ित होने वाले महान आनंद को अनुभव कर पा रहा है। स्पष्ट रूप से ये भौतिक जगत के क्षणिक संबंधों से मुक्त है और भगवान का अतीव प्रिय है। कहते हैं आगे, श्री भगवान उवाच यदुनैवं महाभागो ब्रह्मण्येन सुमेधसा पृष्ठः सभाजित प्राह प्रश्रयावनतं द्विज। भगवान कृष्ण का ब्राह्मणों का सदैव आदर करने वाला बुद्धिमान राजा यदु अपना सिर झुकाए हुए प्रतीक्षा करता रहा और वह ब्राह्मण राजा की मनोवृत्ति से प्रसन्न होकर उत्तर देने लगा। तो राजा यदु ने इस प्रकार से निवेदन किया है। ब्राह्मण अवधूत ने राजा की मनोवृत्ति को पहचानते हुए कि ये वास्तव में जानने का उत्सुक, चार प्रकार के जो भक्त कहे गए भगवत गीता में, उसमें एक आता है जिज्ञासु है, ये जिज्ञासु है। तो उन्होंने ब्राह्मण ने अब अपने वचन उद्धृत करने आरंभ किए। तो ये भगवान बतला रहे हैं उद्धव को, जिसे शुकदेव गोस्वामी बता रहे हैं महाराज परीक्षित को। श्री ब्राह्मण उवाच सन्ति मे गुरवो राजन बहवो बुद्धयोपश्रिता यतो बुद्धिम उपादाय मुक्तोटामीह तान शृणु। ब्राह्मण ने कहा, हे राजन, मैंने अपनी बुद्धि से अनेक गुरुओं की शरण ली है। उनसे दिव्य ज्ञान प्राप्त करने के बाद अब मैं मुक्त अवस्था में पृथ्वी पर विचरण करता हूँ। जिस रूप में मैं आपसे वर्णन करूं कृपया करके सुने। जब ये कहते हैं राजा के समक्ष अवधूत की मैंने अनेक गुरुओं से की शरण ली है, तो सामान्यतः हमारी दृष्टि में आएगा अच्छा इस आश्रम के इस गुरु से ली होगी, इस मठ के इस गुरु से ली होगी। वास्तव में जिन अट्ठाईस गुरुओं का यहाँ पर अभी हम सभी श्रवण करने का प्रयत्न करेंगे, वो अट्ठाईस गुरु प्रकृति के ऐसे ऐसे तत्व हैं चर और अचर मिलाकर कि इसलिए भागवतम में उनको विशेष स्थान मिला है कि सामान्य दृष्टि से उनको हम यदि अवलोकित भी करें तो उनमें एक गुरु तत्व क्या है उससे हम अपने आप को आलोकित नहीं कर पाएंगे। इसलिए हमें यहाँ पर अवधूत के आश्रय की आवश्यकता है, अवधूत के इस वृत्तांत को श्रवण करने की आवश्यकता है। तो अवधूत कह रहे हैं यहाँ पर मैंने जिन अपने गुरुओं से शिक्षा ली है उनके प्रभाव से अब मैं मुक्त अवस्था में इस धरा पर विचरण कर पा रहा हूँ। बुद्धि से अपने व्यर्थ की इच्छाओं को लांघ कर अपने चरम लक्ष्य भगवान की प्रेम भक्ति में मैं अपने आप को अनुरक्त करने वाला हूँ। इसलिए मैं अब आपको इन गुरुओं के विषय में बतलाऊंगा। जिनके पास पुस्तक है, मेरा अनुरोध रहेगा कि आप पुस्तकों का प्रयोग करें। यहाँ पर मैं श्लोक भी दिखाने का प्रयास करूंगी।
लिखते हैं श्लोक संख्या तैतीस, चौतीस, पैंतीस में, पृथ्वी वायु आकाशम आपोग्नि चंद्रमा रवि कपोतो अजगर सिंधु पतंगो मधुकृद्गज मधुहा हरिणो मीन पिंगला कुररोर्भक कुमारी शर सर्प ऊर्णनाभि सुपेशकृत। एते मे गुरवो राजन चतुर्विंशति आश्रिता शिक्षावृत्तिभिः एतेषाम् अन्वशिक्षम इहात्मनाम्। हे राजन, मैंने जिन चौबीस गुरुओं की शरण ली है उनके नाम इस प्रकार हैं: पृथ्वी, वायु, आकाश, जल, अग्नि, चंद्रमा, सूर्य, कबूतर, अजगर, समुद्र, पतिंगा, मधुमक्खी, हाथी, मधुचोर, हिरण, मछली, पिंगला वैश्या, कुररी पक्षी, बालक, तरुणी, बाण बनाने वाला, सांप, मकड़ी तथा बर्रा। हे राजन, इनके कार्यों का अध्ययन करके ही मैंने आत्मज्ञान सीखा है। तो ये हमारे लिए बहुत महत्व की बात है समझने की कि भागवतम कितने बारीक सूक्ष्म विश्लेषण को यदि किंचित मात्र भी उसमें आध्यात्मिकता है तो इतने मुखरित रूप में प्रस्तुत कर रहा है। बर्रे के लिए यहाँ पर हमारे आचार्य लिखते हैं, इसे सुपेशकृत भी कहा जाता है क्योंकि यह जिस कीड़े को मारता है उसे अगले जन्म में सुंदर स्वरूप प्राप्त होता है। तो अध्यात्म बहुत गहराई तक है। आगे लिखते हैं, यतो यद अनुशिक्षामि यथा वा नाहुषात्मज तत्तथा पुरुष व्याघ्र निबोध कथयामि ते। हे महाराज ययाति के पुत्र, हे पुरुषों में व्याघ्र, सुनो, क्योंकि मैंने इन गुरुओं से जो सीखा उसे मैं तुम्हें बतला रहा हूँ।
भूते आक्रम्यमाणापि धीरो देव वशानुगे तत् विद्वान न चलित मार्गात अन्वशिक्षम शिते व्रतम। अन्य जीवों द्वारा सताए जाने पर भी धीर व्यक्ति को यह समझना चाहिए कि उसके उत्पीड़क ईश्वर के अधीन होकर असहाय रूप से कर्म कर रहे हैं। इस तरह उसे कभी अपने पथ की प्रगति से विपत नहीं होना चाहिए। मैंने पृथ्वी से ये नियम सीखा है। तो अब क्रमशः ये जो 24 नाम है यहाँ पर, पृथ्वी, वायु, आकाश, जल, अग्नि, चंद्रमा, सूर्य, कबूतर, अजगर, समुद्र, पतिंगा, मधुमक्खी, हाथी, मधुचोर, हिरण, मछली, पिंगला, वेश्या, कुररी पक्षी, बालक, तरुणी, बाण बनाने वाला, सांप, मकड़ी तथा बर्रे, एक एक करके अवधूत बताते जा रहे हैं। तो पृथ्वी से, पृथ्वी सहनशीलता की प्रतीक बतलाई गई है। अवधूत कहते हैं कि धीर व्यक्ति वो कहा जाएगा जो अन्य जीवों द्वारा सताया जाने पर भी अपने उत्पीड़क को ईश्वर के अधीन असहाय रूप में कार्य करता हुआ समझे और ऐसा करते हुए वो अपने पद की प्रगति से कभी विपत ना हो। तो सहनशीलता का वो स्तर, सहनशीलता का ये गुण पृथ्वी को गुरु के रूप में मानने से अवधूत कहता है मैंने सीखा है। कहीं पर प्रदूषण से, कहीं तेल के लिए गहरे कुएं खोदकर, कभी हरे भरे जंगल वृक्षों को काटकर, कभी कहीं भूमि को बंजर बनाकर, कभी कहीं नृशंस युद्ध में असंख्य सिपाहियों को मारकर, इन सब के पश्चात भी आचार्य लिखते हैं पृथ्वी जीवों को यथासंभव सभी प्रकार की सुविधाएं देने का प्रयत्न करती है। इसलिए मनुष्य पृथ्वी का अध्ययन कर कर सहने की कला सीख सकता है। दूसरा उल्लेख है यहाँ पर पर्वत के लिए। तो पहला गुरु बताया है पृथ्वी को, उसके पश्चात सांप के क्रम में जाने से पहले इसी पृथ्वी पर श्लोक संख्या 38 में व्यक्त करते हैं, पर्वत को धारण करती है। शश्वत परार्थ सर्वेह परार्थे एकांत संभव साधु शिक्षेत भूभृत्तो नग शिष्य परात्मताम। संत पुरुष को पर्वत से सीखना चाहिए कि वह अपने सारे प्रयास अन्यों की सेवा में लगाए और अन्यों के कल्याण को अपने जीवन का एकमात्र ध्येय बनाए। इस तरह वृक्ष का शिष्य बनकर उसे स्वयं को अन्यों को समर्पित करना सीखना चाहिए। तो सहनशीलता समझना चाहिए, अपने आप को एकांत में रहते हुए अन्यों की सेवा में लगाने के लिए सीखना चाहिए, अपने आप को समर्पित सभी संसाधनों के साथ। वृक्षों के लिए सभी परिचित ही हैं, फल, फूल, शीतल छाया, औषधि, छाल, यहाँ तक कि काट कर ईंधन के रूप में प्रयोग करना। तो ये वदान्य वृक्षों का शिष्य बनकर सदाचार के गुण सीखने का उपक्रम अवधूत कहता है मैंने वृक्षों से सीखा है। आगे कहते हैं श्लोक संख्या 39 में, प्राणवृत्तेव संतुष्येत मुनि न एव इंद्रिय प्रिय ज्ञानम यथा न नश्येत नावकीर्येत वाङ्मन। विद्वान मुनि को चाहिए कि वह अपने सारे सादे जीवन यापन में ही तुष्टि माने, वह भौतिक इंद्रियों की तृप्ति के द्वारा तुष्टि की खोज ना करे। दूसरे शब्दों में मनुष्य को अपने शरीर की परवाह इस तरह करनी चाहिए कि उसका उच्चतर ज्ञान विनष्ट न हो और उसकी वाणी तथा मन आत्म साक्षात्कार के मार्ग से विचलित न हो। कहने में बहुत सरल है, पालन करने में बहुत अधिक व्यवहारिक रूप से कठिन है। तो बुद्धिमान व्यक्ति कभी भी अपनी भौतिक इंद्रिय तृप्ति, चाहे रूप, रस, स्वाद, गंध, इनमें अपनी चेतना को मलिन न करे। आवश्यक संयम पूर्वक उत्तरदायित्व के वहन के लिए जितना इंद्रियों को संलग्न करना हो उतना कार्य करने के पश्चात उनसे अपने आप को विलग कर लें। ये शरीर, आत्मा, इंद्रियाँ, मन, बुद्धि सबके पृथक अस्तित्व को समझ सके। भगवत गीता में इसके सार के रूप में, इस पूरी पंक्ति और इस पूरे विषय के सार के रूप में भगवान ने कहा है, युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु। मनुष्य को चाहिए कि अपने सारे शारीरिक कार्यों को बुद्धिमत्ता पूर्वक नियमित बनाए ताकि वे आत्म साक्षात्कार में सहायक बन सके। तो नियम बनते हैं, बनाए जाते हैं नियमितता लाने के लिए। नियम नियमितता लाने के लिए बनाए जाते हैं और उस नियमितता में जीव जितना आवश्यक है उतना भोजन करे, जितना आवश्यक है उतना निद्रा का गमन करे। कहा गया है ये भौतिक इंद्रियाँ भौतिक भावना से भक्ति भावना की ओर अग्रसरित हो सके, इसके लिए जो कुछ भी भक्ति के लिए अनुकूल है, आचार्य कहते हैं जो कुछ भी, जो भोजन, जो विषय, जो संग, जो स्थान, जो परिधान, जो कुछ भी भक्ति के लिए अनुकूल है वो जीवन में हमें स्वीकार करना चाहिए। जो भक्ति के लिए प्रतिकूल है उसे हमें सतर्कता पूर्वक अस्वीकार कर देना चाहिए। क्षमा कीजिए, तो मैं स्क्रीन शेयर नहीं कर पा रही हूँ आप सभी से। आगे श्लोक संख्या 40 में कहते हैं, विषयेषु आविशन् योगी नाना धर्मेषु सर्वतः गुण दोष व्यपेतात्मा न विसज्जेत वायुवत्। यहाँ तक कि योगी योगी भी ऐसी असंख्य भौतिक वस्तुओं से घिरा रहता है जिनमें अच्छे तथा बुरे गुण पाए जाते हैं, किंतु जिसने भौतिक अच्छाई तथा बुराई लांघ ली है उसे भौतिक वस्तुओं के संपर्क में रहते हुए भी उनमें फंसना नहीं चाहिए, प्रत्युत उसे वायु की तरह कार्य करना चाहिए। तो किसी भी प्रकार, जिस प्रकार वायु निर्विकार भाव से सुगंधि और दुर्गंध को समान रूप से लेकर जाती है, अपने उत्तरदायित्व के वहन करने के लिए। वायु हवा का आचार्य लिखते हैं बाह्य स्वरूप है। जब झरनों के ऊपर से बहती है तो स्वच्छ जल, स्वच्छ जल की बूंदें ले जाएगी, मन को प्रसन्न करने वाली गंध ले जाएगी जब वो सुंदर जंगल से होकर बहती है। पर जब वही वायु अन्य अवसर पर अग्नि को दहकाकर उसी जंगल को जला डालती है, तब भी वो वायु का वही स्वरूप होता है। तो वायु अपने स्वभाव को बनाए रखकर शुभ तथा अशुभ कार्यों में निष्पक्ष व्यवहार करती है। इस भौतिक जगत में भी हम हर्ष और विषाद दोनों ही परिस्थितियों का सामना करेंगे, पर यदि हम कृष्ण भावनामृत में स्थिर हैं तो कोई भी अशुभ कार्य हमें विचलित नहीं कर सके। किसी भी भौतिक शुभता के लिए हम अपने समय को संलग्न ना करें। हम आध्यात्मिक कार्यों को संपन्न करते हुए, हरे कृष्ण कीर्तन गाते हुए, उत्तम वातावरण में अपने आप को नियोजित करने का प्रयत्न करें। तो बहती हुई वायु से गुरु के रूप में अवधूत वास्तव में क्या कह रहे हैं कि बिना अनुरुक्ति के इस भौतिक जगत में भ्रमण करने का, चलने फिरने का जो व्यवहार है वो हमें स्वीकार करना है। पार्थिवेषु इह देहेषु प्रविष्ट तद्गुणाश्रय गुणैर्न युज्यते योगी गंधे वायु इवात्मदृक्। इस जगत में स्वरूप सिद्ध आत्मा विविध भौतिक शरीरों में उनके विविध गुणों तथा कार्यों का अनुभव करते हुए रह सकता है, किंतु वह उनमें कभी उलझता नहीं। जिस तरह की वायु विविध सुगंधियों को वहन करती है, किंतु वह उनमें घुल मिल नहीं जाती। तो वायु के कणों में, तत्वों में विभिन्न प्रकार के सुगंध अपनी मूल अवस्था में रह जाते हैं, पर वायु कभी भी अपने आप को इस स्वभाव से परे नहीं ले जाती। उसी प्रकार जैसे इस जगत में ये शरीर प्राप्त होने के पश्चात हम इसको किसी विकार में ग्रसित ना करें। कृष्ण भावना भावित होते हुए अपने आप को कृष्ण का भिन्नांश समझते हुए, नियत आत्मा समझते हुए, शरीर नष्ट होता है पर आत्मा भगवान के समान अचिंतनीय है, चिंतन के परे है, अपने आप को बनाए रखती है। अंतर्हितश्च स्थिरजंगमेषु ब्रह्मात्मभावेन समन्वयेन व्याप्त्याव्यवक्षेदम् असंगम् आत्मनो मुनीनभस्त्वं विततस्य भावयेत्।
भौतिक शरीर के भीतर रहते हुए भी विचारवान साधु को चाहिए कि वह अपने आप को शुद्ध आत्मा समझे। इस तरह मनुष्य को चाहिए देखना चाहिए कि आत्मा सभी प्रकार के सजीवों, चरों तथा आचरों के भीतर प्रवेश करता है और इस तरह व्यष्टि आत्मा सर्वव्यापी है। साधु को यह भी देखना चाहिए कि परमात्मा रूप में भगवान एक ही समय में सारी वस्तुओं के भीतर उपस्थित रहते हैं। आत्मा तथा परमात्मा को आकाश के स्वभाव से तुलना करके समझा जा सकता है। यद्यपि आकाश सर्वत्र फैला हुआ है और सारी वस्तुएं आकाश के भीतर टिकी है, किंतु आकाश किसी भी वस्तु से न तो घुलता मिलता है, न ही किसी वस्तु के द्वारा विभाजित किया जा सकता है। तो ये हमारे लिए बहुत महत्व की बात है। जहां पर आकाश तत्व जब क्षितिजल पावक गगन समीरा पंच रचित यह अधम शरीरा का वक्तव्य कहा जाता है, तब हमें ये एक लोकोक्ति के रूप में, एक तथ्य के रूप में जान पड़ता है। पर विचार करके देखा जाए तो वायु आकाश के अंदर है, आकाश वायु से भिन्न है। हमारे लिए दोनों ही भ्रमपूर्वक कभी अभिन्न लग सकते हैं। वायु की अनुपस्थिति में भी आकाश उपस्थित है। सारी भौतिक वस्तुएं, आचार्य लिखते हैं, विशाल भौतिक आकाश के भीतर है, पर आकाश अपने आप में अविभाज्य है। कहीं हमें आकाश में विभाजन नहीं दिख सकता। सारी वस्तुओं को अपने भीतर समाया हुआ है, पर उनमें मिश्रित नहीं हो सकता। तो आत्मा और परमात्मा की स्थिति भी वास्तव में ऐसी ही है। असंख्य जीवात्माएं और उनमें व्याप्त परमात्मा सभी के भीतर प्रवेश करते हैं, पर जैसा लिखा हुआ है कि सभी में उपस्थित रहते हैं। तो श्वेताश्वतर उपनिषद का वो प्रसिद्ध श्लोक जिसे हम लोग भगवत गीता के सत्रों में भी श्रवण करते आए हैं, आत्मा के विज्ञान के बारे में, बालाग्र शतभागस्य शतधा कल्पितस्य च भागो जीव स विज्ञेय स चनन्त्याय कल्पते। यदि बाल के अगले भाग को सौ भागों में विभक्त किया जाए और इनमें से प्रत्येक भाग को फिर से सौ भागों में विभक्त किया जाए तो ऐसा प्रत्येक भाग आत्मा की माप होता है। अर्थात भगवत गीता अध्याय दो में जब हम आत्मा का विज्ञान श्लोक संख्या ग्यारह से तीस तक पढ़ते हैं तो कहा गया गया बाल का अग्रभाग उसके सौ भाग कर दिए जाएं और उस सौ भाग का जो एक भाग है उस एक भाग के पुनः सौ भाग कर दिए जाएं, तो बाल के अग्रभाग का वास्तव में दस हजारवां भाग जो है वो प्रत्येक आत्मा की माप है, ये इकाई है।
आध्यात्मिक अणुओं के असंख्य कणों में बाल के अग्र भाग के दस हजारवें भाग का तुल्य ये आत्मा का आकार है, माप है। पर फिर भी भगवान सर्वव्यापी है। किसी में लिप्त न रहते हुए भी हर वस्तु उनके भीतर के स्थान पर टिकी है। आकाश की स्थिति बिल्कुल वही है। अध्याय छः, क्षमा कीजिए, अध्याय नौ श्लोक संख्या छह भगवत गीता में भगवान जब कहते हैं यथाकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महान तथा सर्वाणि भूतानि मतस्थानित्युपधारय। जिस प्रकार सर्वत्र प्रवाहमान प्रबल वायु सदैव आकाश में स्थित रहती है, उसी प्रकार समस्त प्राणियों को मुझ में जानो। तो ये नित्यता है, ये सूक्ष्मता है और ये सर्वव्यापकता है भगवान की। तो आज आप सभी को असुविधा हो रही है क्योंकि तो जीवात्मा और परमात्मा की समानता और भिन्नता को हमने पहले भी श्रवण किया है, और यहाँ पर आकाश के रूप में जो सर्वव्यापकता है उसे गुरु तत्व में हम कैसे समझ सकें, ये हमें अवधूत के इन उदाहरणों से श्रवण करने को मिल रहा है। आगे कहते हैं तेजो अप अन्नमये भावे मेधाद्ये वायो ना इरिते न स्पृश्यते न भस्तत्वत् काल सृष्टे गुणे पुमान। यद्यपि प्रबल वायु आकाश से होकर बादलों तथा झंझावातों को उड़ाती है, किंतु आकाश इन कार्यों से कभी प्रभावित नहीं होता। इसी प्रकार आत्मा भौतिक प्रकृति के स्पर्श से परिवर्तित या प्रभावित नहीं होती। यद्यपि जीव पृथ्वी, जल तथा अग्नि से बने शरीर में प्रवेश करता है और यद्यपि वह शाश्वत काल द्वारा उत्पन्न तीन गुणों के द्वारा बाध्य किया जाता है, किंतु उसका शाश्वत आध्यात्मिक स्वभाव कभी भी प्रभावित नहीं होता। तो इस जगत में रहते हुए भी विभिन्न प्रकार के तत्वों, अवयवों के संपर्क में आते हुए भी जो शाश्वत स्वभाव है उससे कभी प्रभावित नहीं होता। यदि हम स्मरण करें तो ये भौतिक शरीर और मन असंख्य परिवर्तनों से जाता है। जन्म, मृत्यु, सुख, दुख, प्रेम, घृणा, शाश्वत जीव, इन सब में अपने आप को कभी भी प्रभावित नहीं करता। आत्मा क्या है? शरीर बदलने के पश्चात गुण, कर्म और स्वभाव लेकर अगली यात्रा अगले स्थान के लिए प्रस्थान कर जाती है। और जब गुण, कर्म और स्वभाव तीनों भगवान की शरणागति में समर्पित रहते हैं, तब उस जीव को पुनः जन्म नहीं लेना पड़ता। तो अवधूत यहाँ पर पृथ्वी के बारे में बताते हैं, वायु के बारे में बताते हैं, आकाश के बारे में बताते हैं। अब कहते हैं, स्वच्छ प्रकृति स्निग्धो माधुर्यस्तीर्थ भुनृणाम मुनि पुनात्यपाम पित्रम ईक्षोस्पर्श कीर्तने। हे राजन, संत पुरुष जल के सदृश होता है, क्योंकि वह कलमश रहित स्वभाव से मृदुल तथा बोलने में बहते जल की कलकल ध्वनि सदृश होता है। ऐसे संत पुरुष के दर्शन, स्पर्श या श्रवण मात्र से ही जीव उसी तरह पवित्र हो जाता है, जिस तरह शुद्ध जल का स्पर्श करने से मनुष्य स्वच्छ हो जाता है। इस तरह संत पुरुष तीर्थ स्थान की तरह हैं, उन सबों को शुद्ध बनाते हैं जो उनके संपर्क में आते हैं, क्योंकि वह सदैव भगवान की महिमा का कीर्तन करता रहता है। तो अगले गुरु जिनके बारे में उद्धव यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण से सुन रहे हैं, जो वास्तव में यदु और अवधूत की वार्ता है, उसमें कहा जा रहा है कि जल के समान कलमश रहित रहना, पारदर्शी रहना, अपने हृदय के भीतर से झलकते हुए भगवान की उपस्थिति को अनुभव करना। तो जल का, जल को गुरु के रूप में अवधूत स्वीकार करते हैं। क्यों? भगवान के शुद्ध भक्त के लक्षण को स्पष्ट करने के लिए। आगे श्लोक संख्या 45 में कहते हैं, तेजस्वी तपसा दीप्त दुर्धर्ष उदर भाजन सर्वभक्ष्योपि युक्तात्मा नादत्ते मलमग्निवत। संत पुरुष तपस्या करके शक्तिमान बनते हैं। उनकी चेतना अविचल रहती है क्योंकि वे भौतिक जगत की किसी भी वस्तु का भोग नहीं करना चाहते। ऐसे सहज मुक्त संत पुरुष भाग्य द्वारा प्रदत्त भोजन को स्वीकार करते हैं और यदि कदाचित दूषित भोजन कर भी लें तो उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। जिस तरह अग्नि उन दूषित वस्तुओं को जला देती है जो उसमें डाली जाती है। तो अग्नि भी ये भिन्नता नहीं करती कि किसने मुझे कौन सा तत्व ईंधन की तरह प्रदान किया है। जो भी अग्नि के संपर्क में आएगा वो सब जल जाएगा। तो पृथ्वी, वायु, आकाश, जल और अब अग्नि की बात की गई यहाँ पर। लिखते हैं आचार्य तात्पर्य में कि इस शरीर के पोषण के लिए प्रत्येक अंग को अलग से अग्नि नहीं चाहिए। उष्मता की, अग्नि की ताप की महत्ता यह है कि वो भिन्न स्थान पर उपस्थित रहकर भी अन्यों को उसका अनुभव करा सकती है।
लिखते हैं आगे, कृष्ण भावनामृत व्यक्ति के पास असावधानी के साथ जाना अग्नि के पास असावधानी के साथ जाने के बराबर है, क्योंकि जैसे अग्नि तुरंत जला दी देती है, वैसे यदि सावधानी न रखी जाए तो भगवान का भक्त कब हमें भगवान के श्री चरणों में रुचि उत्पन्न करा दे, हमें इसका अनुभव ही नहीं होगा। श्लोक संख्या छियालीस में आगे अग्नि के स्वरूप को स्पष्ट करते हुए कहते हैं, क्वचित छन्न क्वचित स्पष्ट उपास्य श्रेय ईक्षताम भुंक्ते सर्वत्र धातॄणाम दहन प्राग उत्तराशुभम। संत पुरुष अग्नि के ही समान कभी प्रच्छन्न रूप में तो कभी प्रकट रूप में दिखता है। असली सुख चाहने वाले बद्ध जीवों के कल्याण हेतु संत पुरुष गुरु का पूजनीय पद स्वीकार कर सकता है और इस तरह वह अग्नि के सदृश अपने पूजकों की बलियों को दयापूर्वक स्वीकार करके विगत तथा भावी पापों को भस्म कर देता है। जब अध्याय ग्यारह में हम भगवत गीता में भगवान के विराट स्वरूप को देखते हैं तो वहां पर भगवान अर्जुन के समक्ष स्पष्ट करते हैं कैसे भगवान भय भी हैं और अभय भी हैं। अभय हम उनको प्रदान करते हैं जो उनके शरणागत रहते हैं, भयम उनके लिए है जो उनके चरणों की शरण छोड़ के इस जगत में यत्र तत्र सर्वत्र विचरण कर रहा है। तो संत पुरुष अपने उच्च पद को घोषित नहीं करते, वो प्रच्छन्न रूप में रहते हैं। कभी जहां आवश्यकता है वो उस ताप को, उष्मा को भीतर संयोजित करके रखे रहते हैं और जब आवश्यकता पड़ती है तब उसको प्रज्वलित करते हैं। जो चैतन्य महाप्रभु अत्यंत दैन्य, करुणामय, दयालु स्वरूप में रहते हैं, वो अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए रौद्र रूप भी धारण कर लेते हैं। तो चैतन्य चरितामृत में जब हम श्रवण करेंगे कि वास्तव में यदि पहला सत्याग्रह आंदोलन देखा जाए तो वो चैतन्य महाप्रभु ने आरंभ किया था। जब काजी ने कह दिया कि नदिया में, मायापुर जिस स्थान को हम आज कह रहे हैं, कह दिया कि नाम संकीर्तन खुले अपने अपने बंद घरों में कर सकते हैं हम, पर घर के बाहर आवाज नहीं जानी चाहिए। और चैतन्य महाप्रभु ने पूरे नदिया को इकट्ठा कर लिया। घर घर में सूचना पहुंच गई कि जिसके पास जो वाद्य यंत्र हैं, करताल, मंजीरा, झांझ, ढोलक, ताल, जो लेकर निकलना हो, सब लोग अपने अपने वाद्य यंत्र और हाथ में एक एक मशाल लेकर पूरे नदिया में भ्रमण करके नगर संकीर्तन करते हुए काजी के द्वार पर पहुंचे थे। और काजी अपने घर में सबसे ऊपर के कमरे में जाकर छुप कर बैठ गया था। और भीड़ इतनी प्रोत्साहित थी कि कैसे नगर संकीर्तन बंद कर दिया गया। तो एक चैतन्य महाप्रभु के इशारे पर भीड़ काजी, नवाब, हुकूमत सबको नष्ट कर सकती थी। चैतन्य महाप्रभु उस द्वार पर पहुंचकर भीड़ को शांत होने का एक संकेत देते हैं, काजी को नीचे बुलाते हैं और वार्ता करते हैं। और काजी कहता है, जो आपको तो पता ही है मैं रिश्ते में आपका मामा लगूंगा, और इस प्रकार की बातें हम चैतन्य चरितामृत में पढ़ते हैं। कहने का आशय ये है कि विद्वत जन अपने तेज को, अपनी उष्मा को, अपने तेजस्वी स्वभाव को, विद्वत्ता की अग्नि को भगवत प्रेरणा से सभी के बद्ध जीवों, विशेष रूप से बद्ध जीवों के कल्याण के लिए समय समय पर उपस्थित करते हैं। कभी कभी राख के भीतर हमें अग्नि दिखती नहीं है, ऊपर से इस प्रच्छन्न स्वरूप में। इसीलिए कौन भक्त है और कौन अभक्त है हम निर्णय नहीं कर सकते। सामान्यतया हम सामाजिक परिस्थितियों में शरीर से संबंधित संबंधों के अनुसार किसी की पात्रता का परीक्षण करते हैं, पर आचार्य कहते हैं कि तेजस्वी की आयु नहीं देखी जाती। सत्य के प्रति जितनी जीवन में भक्ति के प्रति साधना है, समर्पण है, सत्य निष्ठा है, शास्त्र कहता है उतनी सामर्थ्य आती जाती है। तो अशुभ प्रवृत्तियां अपने आप भस्म होने लग जाती हैं। तो ये तेजस्वी की अग्नि का प्रताप है। इसलिए अवधूत यहाँ पर कहते हैं कि मैंने अग्नि को गुरु के रूप में स्वीकार किया है। आगे कहते हैं स्वमायया सृष्टमिदं सत असत लक्षणं विभु प्रविष्ट ईयते तत् तत् स्वरूप अग्नि इवाधसी। जिस तरह अग्नि विभिन्न आकारों तथा गुणों वाले काष्ठ खंडों में भिन्न भिन्न रूप से प्रकट होती है, उसी तरह सर्वशक्तिमान परमात्मा अपनी शक्ति से उत्पन्न किए गए उच्च तथा निम्न योनियों के शरीरों में प्रवेश करके प्रत्येक के स्वरूप को ग्रहण करता प्रतीत होता है। तो अग्नि सभी में प्रविष्ट हो सकती है और उस स्वरूप को ग्रहण कर सकती है। विशुद्ध आत्मा बनकर, भगवान का नित्य आनंदमय दास बनकर इस यथार्थ को स्वीकार करके भौतिक आवरण में लीन हुए बिना व्यवहार करने वाला जीव भगवत प्राप्ति करने का पात्र बन जाता है। आगे श्लोक संख्या अड़तालीस में कहते हैं विसर्गाद्या शमशानांता भावा देहस्य नात्मन कलानामिव चंद्रस्य कालेनाव्यक्तवर्त्मना। जन्म से लेकर मृत्यु तक भौतिक जीवन की विभिन्न अवस्थाएं शरीर के गुण धर्म हैं और ये आत्मा को उसी तरह प्रभावित नहीं करती जिस तरह चंद्रमा की घटती बढ़ती कलाएं चंद्रमा को प्रभावित नहीं करती। ऐसे परिवर्तन काल की अव्यक्त गति द्वारा लागू किए जाते हैं। तो आत्मा अप्रभावित रहती है किससे? जन्म से लेकर मृत्यु तक की भौतिक जीवन की विभिन्न अवस्थाओं में। क्यों? क्योंकि यह आत्मा की असली पहचान नहीं है। आत्मा को इस संदर्भ में कोई अस्पष्टता भी नहीं है। लिखते हैं आचार्य यहाँ पर श्रील श्रीधर स्वामी के उद्धरण को प्रस्तुत करते हुए कि जैसे सूर्य एक अग्नितुल्य लोक है, चंद्रमा एक जलमय लोक है, वैसे उस स्वरूप में उन्हें देख पाने के लिए विशेष कृपा की पात्रता की आवश्यकता होती है। भौतिक परिवर्तनों से अक्षुण्ण रहने वाले आत्म तत्व में हमें इस भाव से अवलोकन करना चाहिए। आगे श्लोक संख्या उनचास में कह रहे हैं, कालेन वेगवेनेन भूतानां प्रभवाप्ययो नित्यावपि न दृश्येते आत्मनो अग्ने यथार्चिषाम। अग्नि की लपटें प्रतिक्षण प्रकट तथा लुप्त होती रहती हैं और यह सृजन तथा विनाश सामान्य प्रेक्षकों द्वारा देखा नहीं जाता। इसी तरह काल की बलशाली लहरें नदी की प्रबल धाराओं की तरह निरंतर बहती रहती हैं और अव्यक्त रूप से असंख्य भौतिक शरीरों को जन्म, मृत्यु तथा वृद्धि प्रदान करती रहती हैं। फिर भी आत्मा जिसे निरंतर अपनी स्थिति बदलनी पड़ती है, काल की करतूतों को देख नहीं पाता। तो राजा यदु को इस प्रकार से अवधूत चंद्रमा का उदाहरण देने के बाद पुनः अग्नि के उदाहरण पर आ गए हैं। जैसे जैसे इस क्रम में आगे बढ़ रहे हैं अवधूत, जिस विषय में उनको जो स्मरण आ रहा है फिर उसे स्पष्ट कर रहे हैं। तो पृथ्वी, वायु, आकाश, जल, अग्नि, चंद्रमा और उसके पश्चात पुनः अग्नि। क्या कह रहे हैं? यदि हम यहाँ पर श्लोक संख्या उनचास में देखें, आश्चर्यवत पश्यत कश्चिताम, कहते हैं कि आत्मा की सतत सच्चाई यह है कि समय के प्रभाव से भौतिक शरीर निरंतर प्रकट और लुप्त होते जाएंगे, पर नित्य आत्मा के साथ कभी ना संबंध बनाने वाला जीव अपने आप को कितना अधिक शरीर के संबंधों में आसक्त कर लेता है कि हर मरते हुए व्यक्ति को देखकर दूसरा कभी स्वतः स्वाभाविक रूप से ये स्मरण नहीं कर पाता कि उसे भी मरना है। तो ये जो वैराग्य गुण ठीक से उत्पन्न करने के लिए, शाश्वत वातावरण का अनुभव करने के लिए जिस प्रेरणा की आवश्यकता है, उसे यहाँ पर अग्नि के रूप में अवधूत मार्गदर्शक बतला रहे हैं। आगे श्लोक संख्या पचास में कहते हैं, गुणे गुणानुपादत्ते यथा कालम विमुञ्चति न तेषु युज्यते योगी गोभिर्गा इव गोपति।
जिस तरह सूर्य अपनी प्रखर किरणों से पर्याप्त मात्रा में जल को भाप बनाकर उड़ा देता है और बाद में उस जल को वर्षा के रूप में पृथ्वी पर लौटा देता है, उसी तरह संत पुरुष अपनी भौतिक इंद्रियों से सभी प्रकार की भौतिक वस्तुओं को स्वीकार करता है और जब सही व्यक्ति उन्हें लौटवाने के लिए वापस आता है, पास जाता है, तो उन भौतिक वस्तुओं को वह लौटा देता है। इस तरह वह इंद्रिय विषयों को स्वीकारने तथा त्यागने दोनों में ही फंसता नहीं। तो अगला गुरु कौन है? सूर्य है। यहाँ पर जल को पृथ्वी की सतह से लेकर भाप बनाकर उड़ा ले जाने पर पुनः वर्षा की बूंद में के रूप में पृथ्वी पर लौटा देना। तो भौतिक इंद्रियों से आवश्यक संसाधनों का संलग्न करना और संकलन करने के पश्चात उसका प्रयोग कृष्ण भावनामृत के लिए करना, आचार्य कहते हैं ये गुण हमें सूर्य से स्वीकार करना है। भौतिक संपत्ति के संग्रह में कोई आपत्ति नहीं है, पर वो संग्रह कृष्ण भावनामृत आंदोलन को असीम बनाने के लिए प्रयुक्त होना चाहिए। सूर्य की सर्वव्यापकता यथासाध्य तरीके से निरंतर अपने आप को प्रदीप्त रखना, अवधूत कहते हैं ये मैंने सूर्य से सीखा है। श्लोक संख्या इक्यावन में बुध्यते स्वेन भेदेन व्यक्तिस्थ इव तद्गत लक्ष्यते स्थूलमतिभिः आत्मा चावस्थितोर्कवत्। विविध वस्तुओं से परावर्तित होने पर भी सूर्य न तो कभी विभक्त होता है, न अपने प्रतिबिंब में लीन होता है। जो मंद बुद्धि वाले हैं वे ही सूर्य के विषय में ऐसा सोचते हैं। इसी प्रकार आत्मा विभिन्न भौतिक शरीरों से प्रतिबिंबित होते हुए भी अविभाजित तथा अभौतिक रहता है। तो हम देखें यदि, तो अवधूत का सारा प्रयास यहाँ पर अपने आप को उन गुरुओं के मार्गदर्शन में रहकर सीखी गई शिक्षाएं प्रस्तुत करने पर है, ना कि स्वयं को अत्यधिक महत्व प्रभुता के क्रम में स्थापित करने के लिए, क्योंकि वो सब कुछ इस भौतिक जगत से संबंधित है और भौतिक जगत की समाप्ति के साथ ही नष्ट हो जाने वाला है। श्लोक संख्या बावन में कह रहे हैं, नाति स्नेह प्रसंग वा कर्तव्या क्वापि केनचित् कुर्वन् विदन विन्देत संतापम कपोत इव दीनधी। मनुष्य को चाहिए कि किसी व्यक्ति या किसी वस्तु के लिए अत्यधिक स्नेह या चिंता न करे, अन्यथा उसे महान दुख भोगना पड़ेगा, जैसा कि मूर्ख कबूतर भोगता है। तो कोई जो उनको सकारात्मक प्रेरणा दे रहा है अवधूत को, उसे वो गुरु के रूप में स्वीकार कर रहे हैं। कोई नकारात्मकता को कैसे नष्ट किया जाए इसकी प्रेरणा दे रहा है, तो उसे अवधूत गुरु के रूप में स्वीकार कर रहे हैं।
उल्लेख करते हैं यहाँ पर कि मूर्ख कबूतर क्यों कहा, क्योंकि सामान्यतया भागवत में इस प्रकार की भाषा बिना संदर्भ के प्रस्तुत नहीं की जाती। आचार्य ने लिखा है तात्पर्य में कि ऐसी एक कथा srimadbhagavatam के सप्तम स्कंद के द्वितीय अध्याय में यमराज द्वारा राजा सुयज्ञ की शोकातुर विधवा पत्नियों से कही गई थी। तो इस कपोत कथा को कबूतर भी यहाँ पर प्रेरणा के रूप में व्यक्त करते हुए कहते हैं, कपोत कथन कपोत कश्चनारण्य क्रीतनीणो वनस्पतो कपोत्या भार्यया साधुम उवास कतिचित् समा। एक कबूतर था जो अपनी पत्नी के साथ जंगल में रहता था। उसने एक वृक्ष के भीतर अपना घोंसला बनाया और कबूतरी के साथ कई वर्षों तक वह वहां रहता रहा था। कपोत कथा बताई जा रही है। कपोतो स्नेह गुणित हृदयो गृहधर्मिणो दृष्टिं दृष्ट्यांगमयंगेन बुद्धिं बुद्धया बबन्धतु। कपोतो स्नेह गुणित हृदयो गृहधर्मिणो दृष्टिं दृष्ट्यांगमंगेन बुद्धिं बुद्ध्या बबन्धतु। कबूतर का यह जोड़ा अपने गृहस्थ कार्यों के प्रति अत्यधिक समर्पित था। उनके हृदय भावनात्मक स्नेह से परस्पर बंधे थे। वे एक दूसरों के चितवनों, शारीरिक गुणों तथा मन की अवस्थाओं से आकृष्ट थे। इस तरह उन्होंने एक दूसरे को स्नेह से पूरी तरह बांध रखा था। तो कपोत कथा व्यक्त की गई है यहाँ पर। इतने आकृष्ट थे नर और मादा कबूतर एक दूसरे से कि वे क्षण भर का भी विछोह सहन नहीं करते थे। जीव का वास्तविक प्रेम वास्तव में भगवान से होता है। विकृत प्रतिबिंब के इस क्रम में जिस स्नेह की, प्रेम की बात की जा रही है, आचार्य लिखते हैं कि वह भौतिक स्नेह के रूप में दिखता है। परम सत्य की विस्मृति पर टिका हुआ ये भौतिक स्नेह अंततः किसी का लाभ नहीं कर पाता। कि लिखते हैं यहाँ पर कपूत का उदाहरण देते हुए, शय्यासन अटन स्थान वार्ता क्रीड़ा अशन आदिकम मिथुनी भूय विश्व तो चेरतु वनराजिसु।
भविष्य पर निश्चल भाव से विश्वास रखते हुए वे प्रेमी युगल की भांति जंगल के वृक्षों के बीच लेटते, बैठते, चलते, फिरते, खड़े होते, बातें करते, खेलते, खाते, पीते रहे। यम यम वांक्षसि सा राजन तर्पयन्त्यो अनुकंपिता तम तम समन यत् कामं कृक्षेणाप्य जितेंद्रिय। हे राजन, जब भी कबूतरी को किसी वस्तु की इच्छा होती तो वह अपने पति की चाटुकारिता करके उसे बाध्य करती और वह स्वयं भारी मुश्किलें उठाकर भी उसे तृप्त करने के लिए वही करता जो वह चाहती थी। इस तरह वह उसके संग में अपनी इंद्रियों पर संयम नहीं रख सका। तो कबूतर क्यों उदाहरण है इसके लिए? यहाँ पर तर्पयंती, यहाँ पर आचार्य शब्द उल्लेख कर रहे हैं कि वह मुस्कान भरी चितवन और प्रेम भरी बातों से मोहने में पटु थी। अवधूत कपूत के, इस कबूतर के जीवन से क्या सीखना की अपनी अभिलाषा व्यक्त करते हैं? कहते हैं, कबूतर द्वय की यह कथा उस अमूल्य उपदेश की ओर संकेत कर रही है कि अनिवार्य विषयों जिसके जीवन में सही अवस्था और व्यवस्था के साथ स्थापित नहीं है, उन्हें दारुण दुख सहना पड़ता है। यदि मनुष्य की बुद्धि इंद्रियों के स्वामी ऋषिकेश की सेवा में समर्पित नहीं होती है तो वह शारीरिक तृप्ति के अज्ञान में डूब जाएगा और तब वह मूर्ख कबूतर की तरह से ही व्यवहार करेगा। श्लोक संख्या सत्तावन में, कपोती प्रथमं गर्भं गृह्णन्ति काल आगते, अंडानि शुशुवे नीने स्तपत्यु सन्निधौ सती। तत्पश्चात कबूतरी को पहले गर्भ का गर्भ का अनुभव हुआ। जब समय आ गया तो उस साध्वी कबूतरी ने अपने पति की उपस्थिति में घोंसले में कई अंडे दिए। तेषु काले व्यजायन्त रचिता वयवाहरे शक्तिभिः दुर्विभाव्याभिः कोमलांग तनुरुहा। जब समय पूरा हो गया तो उन अंडों से भगवान की अचिंत्य शक्तियों से निर्मित मुलायम अंगों तथा पंखों के साथ बच्चे उत्पन्न हुए। प्रजा पुपुषतु प्रीतो दंपति पुत्र वत्सलो शृण्वन्तो कूजितं तासां निर्वृत्तो कलभाषिते। कबूतर का यह जोड़ा अपने बच्चों के प्रति अत्यंत स्नेहिल बन गया और उनकी अटपटी चहचहाहट को सुनकर अत्यंत हर्षित होता, क्योंकि उन माता पिता को यह मधुर ध्वनि लगती। इस तरह वह जोड़ा उन छोटे छोटे बच्चों का पालन पोषण करने लगा। तासां पत्तत्रे सुस्पर्शे कूजिते मुग्ध चेष्टित अदीनानां पितरौ मुदमापतु। ये माता पिता अपने पक्षी बच्चों के मुलायम पंखों, उनकी चहचहाहट, घोषणों, घोंसले के आसपास उनकी कूद फांद करना, उनका उछलने और उड़ने का प्रयास करना देखकर अत्यंत हर्षित हुए। अपने बच्चों को सुखी देखकर माता पिता भी सुखी थे। आगे कथा आती है, स्नेहानुबद्ध हृदयोन्योन्यम अन्योन्यम विष्णु मायया विमोहितो दिनधियो शिशुरन बुभुषतु प्रजा। स्नेह से बंधे हुए हृदयों वाले ये मूर्ख पक्षी भगवान विष्णु की माया द्वारा पूर्णतः मोहग्रस्त होकर अपने छोटे छोटे बच्चों का लालन पालन करते रहे। तो कबूतर के रूप में वास्तव में अवधूत यहाँ किसका संकेत दे रहे हैं, हम सभी उसके लिए व्यस्क मनुष्य की तरह विचार करेंगे। पहले स्वयं के प्रति आसक्त, एक दूसरे के प्रति, तत्पश्चात उस आसक्ति से उत्पन्न संतानों के प्रति आसक्त रहना। और एक दिन की घटना में बताया जा रहा है, एकदा जगमतु तासाम अन्नार्थम तौ कुटुंबिनो परितः कानने तस्मिन् अर्थिनो चेरतुश्चिरम। एक दिन परिवार के दोनों मुखिया अपने बच्चों के लिए भोजन तलाश करने बाहर चले गए। अपने बच्चों को ठीक से खिलाने की चिंता में वे काफी समय तक पूरे जंगल में विचरण करते रहे। दृष्ट्वा तान् लुब्धक कश्चित् यदक्षातो वनेचर जगृहे जालमातत्य चरन्तः स्वालयान्तिके। उस समय संयोगवश जंगल में विचरण करते हुए किसी बहेलिए ने कबूतर के इन बच्चों को उनके घोंसले के निकट विचरते हुए देखा। उसने अपना जाल फैलाकर इन सबों को पकड़ लिया। कपोतश्च कपोती च प्रजापोषे सदोत्सुकौ गतौ पोषणमादाय स्वनीड़म उपजग्मतु। कबूतर तथा उसकी पत्नी अपने बच्चों के पालन पोषण के लिए सदैव चिंतित रहते थे और इसी उद्देश्य से भी जंगल में भटकते रहे थे। समुचित अन्न पाकर अब वे अपने अपने घोंसलों पर लौट आए। कपोती स्वात्मजान्वीक्ष्य बालकाञ्जाल संवृतान् तानभ्यधावत् क्रोशन्ति क्रोशतो भृशु दुःखिता। जब कबूतरी ने अपने बच्चों को बहेलिए के जाल में फंसे देखा तो वह व्यथा से अभिभूत हो गई और चिल्लाती हुई उनकी ओर दौड़ी। वे बच्चे भी उसके लिए चिल्लाने लगे। सा ससकृत स्नेह गुणिता दीन चित्ता अजमायया स्वयं चाबध्यतः शीचा बद्धान पश्यन्त्यपस्मृति। चूंकि कबूतरी ने अपने को गहन स्नेह के बंधन से सदा बांध रखा था, इसलिए उसका मन व्यथा से विह्वल था। भगवान की माया के चंगुल में होने से वह अपने को पूरी तरह भूल गई और अपने असहाय बच्चों की ओर दौड़ती हुई वह भी तुरंत बहेलिए के जाल में बंध गई। तो इसलिए कपोत कथा हमारे लिए सुनना बहुत आवश्यक है। आगे लिखा है, कपोत स्वात्मजान बंधान आत्मनापि अधिकान प्रियान भार्या चात्मसमां दीन विललाप अति दुखित। अपने प्राणों से भी प्यारे अपने बच्चों को तथा साथ में अपने ही समान अपनी पत्नी को बहेलियों के जाल में बुरी तरह बंधा देखकर बेचारा कबूतर दुखी होकर विलाप करने लगा। अहो मे पश्यत अपायम अल्पपुण्यस्य दुर्मने अतृप्तस्य कृतार्थस्य गृहस्त्रय वगिको हत। कबूतर ने कहा, हाय देखो ना मैं किस तरह बर्बाद हो गया हूँ। स्पष्ट है कि मैं महामूर्ख हूँ, क्योंकि मैंने समुचित पुण्य कर्म नहीं किए। न तो मैं अपने को संतुष्ट कर सका, नहीं मैं जीवन के लक्ष्य को पूरा कर सका। मेरा परिवार जो मेरे धर्म, अर्थ तथा काम का आधार थे, अब बुरी तरह नष्ट हो गए। तो बहुत अधिक भौतिक जगत में आबंध रहने वाले परिवारों के लिए ये कहा जा रहा है, क्योंकि इस श्रृंखला का कोई अंत नहीं है। उत्तरदायित्व के लिए हमने माता पिता का स्वरूप धारण किया। माता पिता से हमें जो के रूप में हमें जो संतान प्राप्त हुई, उस संतान को पुनः इस सृष्टि के क्रम में एक जिम्मेदार और उत्तरदायी माता पिता बना देने के पश्चात शास्त्र कहता है जीव को उसमें बहुत अधिक आसक्ति नहीं रखनी चाहिए। कबूतर यहाँ अपनी इंद्रिय तृप्ति से तुष्ट होने की बात कर रहा है कि वो इस इंद्रिय तृप्ति से तुष्ट नहीं है। समझने की यहाँ पर बहुत महत्व की आवश्यकता है कि पूरा जीवन कबूतर ने निकाल दिया और उसके पश्चात कहता है मैंने समुचित पुण्य कर्म नहीं किए। क्यों? क्योंकि अपनी इंद्रियों को तुष्ट किए किए जाने के इस प्रयास में वास्तव में कभी संतुष्टि नहीं मिलती। इंद्रिय तृप्ति मन उनके साथ संलग्न होकर भावी विकास की योजनाएं बनाने लग जाता है, भावी विस्तार की आशाएं भरने लग जाता है। और इस प्रकार भौतिक जगत के प्रेम पक्षियों के लिए ये जानना बहुत आवश्यक है कि उसके तथाकथित बच्चे, पति, पत्नी बहेलिए के जाल में खींच लिए जाएंगे। और वो बहेलिया कौन है? मृत्यु काल। तो कहने का अभिप्राय है कि मृत्यु सभी कुछ समाप्त कर देती है। कपोत यहाँ पे कह रहा है, अनुरूपा अनुकूला च यस्य मे पतिदेवता शून्ये गृहे मां सन्त्यज पुत्रे स्वधार्यति साधुभिः।
कहते हैं यहाँ पर कपोत, मैं तथा मेरी पत्नी आदर्श जोड़ा थे। वह सदैव मेरी आज्ञा का पालन करती थी और मुझे अपने पूज्य देवता की तरह मानती थी, किंतु वह अपने बच्चों को नष्ट हुआ और अपने घर को रिक्त देखकर मुझे छोड़ गई और हमारे संत स्वभाव वाले बच्चों के साथ स्वर्ग चली गई। सोहम शून्ये गृहे दीनो मृत दारो मृत प्रज जिजीविषे किमर्थम वा विधुरो दुख जीवित। अब मैं वीरान घर में रहने वाला दुखी व्यक्ति हूँ। मेरी पत्नी मर चुकी है, मेरे बच्चे मर चुके हैं, मैं भला क्यों जीवित रहना चाहूँ। मेरा हृदय अपने विक्षोभ, परिवार के विक्षोभ से इतना पीड़ित है कि मेरा जीवन मात्र कष्ट बनकर रह गया है। तांस्तथैवावृतानशिग्मिभिः मृत्यु ग्रस्तान विचेष्टत स्वयं च कृपणः शिक्षु पश्यन् अपि अबुद्ध अपतत। जब पिता कबूतर अपने बच-, बेचारे बच्चों को जाल में बंधा और मृत्यु के कगार पर दीन भाव से उन्हें अपने को छुड़ाने के लिए करुण अवस्था में संघर्ष करते देख रहा था, तो उसका मस्तिष्क शून्य हो गया और वह स्वयं भी बहेलिए के जाल में गिर पड़ा। अर्थात मृत्यु एक दिन सभी को अपना ग्रास बनाने वाली है। इस स्थिति के लिए हमें सदैव तैयार रहना चाहिए। श्लोक संख्या 72 में कह रहे हैं यहाँ पर, तम लब्ध्वा लुब्धक क्रूर कपोतं गृहमेधिनं कपोतकान् कपोतिं च सिद्धार्थ प्रययो गृहम्। वह निष्ठुर बहेलिया उस कबूतर को उसकी पत्नी तथा उनके सारे बच्चों को पकड़कर अपनी इच्छा पूरी करने के लिए अपने घर के लिए चल पड़ा। एवं कुटुम्ब्य शांतात्मा द्वन्द्वारां पतत्रिवत् उष्णन् कुटुम्बम कृपण सानुबंधो अवसीदति। इस तरह जो व्यक्ति अपने पारिवारिक जीवन में अत्यधिक अनुरक्त रहता है वह हृदय में शुद्ध रहता है। कबूतर की तरह वह संसारी यौन आकर्षण में आनंद ढूंढता है। अपने परिवार का पालन पोषण करने में बुरी तरह व्यस्त रहकर कंजूस व्यक्ति अपने परिवार वालों के साथ अत्यधिक कष्ट भोगता है। यं प्राप्य मानुषं लोकं मुक्तिद्वारम् अपावृतं गृहेषु खगवत सक्त तम आरुणं च्युतं विदु। जिसने मनुष्य जीवन पाया है उसके लिए मुक्ति के द्वार पूरी तरह से खुले हुए हैं, किंतु यदि मनुष्य इस कथा के मूर्ख पक्षी की तरह अपने परिवार में ही लिप्त रहता है तो वह ऐसे व्यक्ति के समान है जो ऊंचे स्थान पर केवल नीचे गिरने के लिए ही चढ़ा है। चढ़ तो गए ऊंचे स्थान पर, पर नीचे गिरने के लिए ही चढ़े हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर srimadbhagavatam के 11वें स्कंद के अंतर्गत भगवान कृष्ण द्वारा उद्धव को उपदेश नामक 7वें अध्याय के श्रील भक्तिवेदांत स्वामी Prabhupada के विनीत सेवकों द्वारा रचित तात्पर्य पूर्ण हो रहे हैं। तात्पर्य और इन वर्णन के साथ जो यहाँ पर इस अध्याय में कपोत कथा से समाप्त हो रहा है, वही भी समझना है कि इन अनेकानेक गुरुओं को अवधूत किस प्रकार हमारे जीवन में स्पष्ट कराए। तो प्रथम करीब आठ जो गुरु हैं अवधूत के, वो हमने श्रवण किए। पृथ्वी के बारे में, वायु के बारे में, आकाश के बारे में, जल, अग्नि, चंद्रमा के बारे में, सूर्य तथा कबूतर के बारे में। आगे अजगर, समुद्र, पतिंगा, मधुमक्खी, ये सब हम श्रवण करेंगे। आज के लिए सत्र को यहीं पर समाप्त करते हैं। SrilaPrabhupada की जय, श्रील गुरुदेव की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, srimadbhagavatamahapurana की जय। हरे krishna.